Hello friends, welcome to my channel. तो फिर आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Indian aesthetics and maxims. Aesthetic का जो संस्कृत टर्म है वो है रास, इसीलिए नाम है द Rasa theory, मतलब रास के ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले कि मैं समझाऊं कि रास क्या है, सबसे पहले मैं बताना चाहती हूँ कि नाट्यशास्त्र क्या है, आपको जानना ज़रूरी है। नाट्यशास्त्र एक किताब है जो कि भरत मुनि ने लिखी थी। मुनि का मतलब होता है से सेंट, संन्यासी, या फिर आप संत बोल सकते हैं, कोई ऋषि बोल सकते हैं। तो भरत नाम के एक ऋषि ने ये किताब लिखी हुई थी और इसमें उन्होंने किस बारे में लिखा है, इंडियन लिटरेचर जो है, इंडिया का जो आर्ट फॉर्म है, लिटरेचर है, उसके बारे में, उसमें क्या-क्या आता है, कितने टाइप्स के हैं, क्या-क्या रूल्स है उसमें, क्या-क्या फीचर्स होते हैं, कैसे उसको लिखा जाता है, उसका सब कुछ जो है पूरा डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन उन्होंने भरत मुनि ने इस किताब में दिया है, जिसका नाम है नाट्यशास्त्र। और इस किताब में टोटल थर्टी सिक्स चैप्टर्स है, छत्तीस चैप्टर है और इस किताब को ओरिजिनली संस्कृत में लिखा गया है। आजकल अभी इसका ट्रांसलेशंस जो है, English translation, Hindi translation available है। आपको गूगल में भी इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन मिल जाएगा। इसका जो छठा चैप्टर है, सिक्स्थ चैप्टर है, वो है रासस के ऊपर, द Rasa theory. तो मैं सबसे पहले ये बताना चाह रही हूँ कि यहाँ पे एक्चुअली बेसिकली भरत मुनि ने क्या बोला है। वो ये कहना चाहते हैं कि कोई भी लिटरेचर का फॉर्म हो, चाहे वो डांस हो, म्यूज़िक हो, पोएम, स्टोरी, प्ले, कुछ भी हो, उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। उसका मेन, हम क्या सोचते हैं कि इन सब का मेन ऑब्जेक्टिव है एंटरटेनमेंट, हमको मनोरंजन के लिए काम आता है। लेकिन मनोरंजन तो है ही, लेकिन वो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव नहीं है। एक और चीज़ है जो उससे भी कई गुना ज़्यादा ज़रूरी है, और वो चीज़ क्या है, वो है मोरल वैल्यूज़, जो कि हमको उसमें से सीखने को मिलता है, और इमोशंस, जो इमोशंस, जो वैल्यूज़ एक नाटक के थ्रू हो सकता है या एक कहानी के थ्रू हो सकता है, जो वो दिखाना चाहते हैं, जो पढ़ रहा है उसको या देख रहा है, जो भी दर्शक है, ऑडियंस है, उसके अंदर उस इमोशन को जगाना, उस चीज़ को जो है फील करवाना, उसका एहसास दिलाना, वो है मेन ऑब्जेक्टिव लिटरेचर का। मतलब कोई भी मोरल वैल्यू हो, कोई भी इमोशंस हो, उन सबको जैसे ऑडियंस अपने अंदर फील करे, वो जैसे उसमें खो जाए और उसका जो एसेंस है, उसका जो मेन वो जो सिखाना चाह रहा है या बताना चाह रहा है, वो ऑडियंस को ना सिर्फ देखने या सुनने को मिले, बल्कि वो अंदर से उस चीज़ को फील कर पाए और इस तरीके से वो स्पिरिचुअली अपने आत्मा से और ज़्यादा डेवलप हो पाए, ईश्वर के और ज़्यादा करीब आ पाए। इसका यही मेन ऑब्जेक्टिव है और और ज़्यादा वो मोरल क्वेश्चंस और मोरल वैल्यूज़ उसके मन में जागे। अगर उसके मन में कोई बुराई हो तो वो बुराई को कोई सवाल करे कि नहीं, ये तो गलत है, मैं ऐसा क्यों कर रहा था? उसे अपनी गलतियों का भी एहसास हो और वो और ज़्यादा पॉजिटिविटी की ओर आगे बढ़े। तो रास का मतलब होता है अलग अलग जगह में रास का अलग अलग मतलब दिया गया है। जैसे कि ऋग्वेद और अथर्ववेद में रास का मतलब है जूस या फ्लेवर। फ्लेवर हो सकता है या फिर जूस हो सकता है। और उपनिषद्स में लिखा हुआ है, इसका मतलब है कॉन्शियसनेस। तो फिर मेनली रस का मतलब है इमोशंस। इंसान के अंदर जो फीलिंग होती है, दुख हो, खुशी हो, डर हो, गुस्सा हो, तो जो इमोशंस है इन सबको रस कहते हैं। एक और चीज़ इस थ्योरी में, इस थ्योरी को द रस थ्योरी को रस भाव थ्योरी या फिर रसाध्याय भी बोला जाता है। इसमें एक और टर्म है, वो है भाव, जो कि रस से बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। तो भाव का मतलब क्या है? भाव का मतलब है इमोशंस को दर्शाना, the emotional state of mind. मतलब कोई इमोशन जब माइंड में जागता है तो फिर माइंड का जो कंडीशन होता है और उसके बाद हम उसके हिसाब से जैसे रिएक्ट करते हैं उसको बोलते हैं भाव। मतलब हम जो रिएक्शन देते हैं। अभी सपोज़ अगर हम खुश होते हैं तो फिर हम स्माइल करने लगते हैं, मुस्कुराने लगते हैं, जाके अपनी खुशी या बांटने के लिए सबको बताने लगते हैं कि ये है वो है। तो ये सारा जो हम भाव दिखाते हैं, हमारे चेहरे से दिखाते हैं, कोई भी फेशियल एक्सप्रेशन हो या फिर हमारे काम के थ्रू हो, उसे कहते हैं भाव। भाव भाव दो टाइप के हैं, एक है विभाव, एक है अनुभाव। विभव का मतलब है डिटर्मिनेंट, अनुभाव का मतलब है कॉन्सिक्वेंट, अगर हम इंग्लिश में बोले तो। अभी विभव का फिर से दो टाइप्स है। पहले विभव क्या है? विभव कोई कंडीशन होता है, the conditions and objects which give rise to the emotions. मतलब कोई भी कंडीशन हो या कोई भी चीज़ हो या कोई भी हैपनिंग हो जो किसी इमोशन को जन्म देती है, उसको कहते हैं विभव। सपोज़ अगर आप कहीं जाते हो, एक कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हो और उस कंपटीशन में जीत जाते हो, तो फिर आपको क्या होगा? खुशी होगी। तो फिर वो कंपटीशन एक इंसिडेंट है जो कि रीज़न बन जाता है आपकी खुशी का। आपकी खुशी अपने आप तो आप ऐसे खुश नहीं होगे ना, आप जीते इसीलिए आप खुश हुए, तो वो सिचुएशन बना आपका जो कंपटीशन में आपका जीतना है विभव, क्योंकि उसकी वजह से आपको खुशी होने के लिए एक रीज़न मिल गया।
अब विभव जो है वो दो टाइप के होते हैं, एक अलंबना और एक उद्दीपना। अलंबना क्या है? कोई भी स्टिमुलेटिंग कॉज हो सकता है आपका, मतलब कुछ भी जो आपके अंदर एक कोई भी इमोशन को जगा दे, कोई भी हलचल। स्टिमुलस का मतलब अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूँ, कोई भी एनवायरमेंटल हलचल आपके आसपास हो रही कोई भी घटना। और जो उद्दीपना होता है, उद्दीपना में एनवायरमेंटल फैक्टर्स आते हैं, मतलब जो कि इसमें इंसानी फैक्टर्स कुछ नहीं आते, इंसानों का कोई रोल नहीं है उद्दीपना भाव में। सारे मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं, जैसे कि आ, मैं बोल बोलूँ कि आपको बारिश होती है, जिन लोगों को बारिश पसंद है तो वो नेचुरल चीज़ है, बारिश के आते ही वो नेचुरली होता है, लेकिन हम खुश हो जाते हैं। जिन लोगों को बारिश पसंद है उनको अच्छा लगने लगता है। लेकिन अलंबना भाव में क्या होता है, कुछ इंसानों का इन्वॉल्वमेंट होता है। सपोज़ हमें कोई आके गिफ्ट देता है तो एक इंसान ने हमको गिफ्ट दिया तो हमको खुशी होती है कि अरे हाँ उसने हमें गिफ्ट दिया, तो हम खुश हो जाते हैं। तो इसमें लिविंग थिंग का रोल होता है अलंबना भाव में, और लिविंग थिंग और उनके एक्शंस का। जबकि उद्दीपना भाव में नेचुरल चीज़ें होती है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं या फिर नॉन लिविंग चीज़ें होती है। उसके बाद आता है अनुभाव या फिर कॉन्सिक्वेंट। अनुभाव क्या है? वो है रिएक्शन। हमको खुशी हो गई, उसके बाद हम उसको रिएक्शन में रिएक्शन देना शुरू कर देते हैं। अ, कैसे रिएक्शन देते हैं? कुछ बोल के या फिर चेहरे का कोई एक्सप्रेशन बना के रिएक्शन देते हैं या फिर कुछ करके रिएक्शन देते हैं, एक्शन के थ्रू, वर्ड्स के थ्रू या फेशियल एक्सप्रेशन के थ्रू। जैसा कि मैंने बोला कि आपको खुशी हुई तो आप स्माइल करने लगते हो, तो फिर वो आपका फेशियल एक्सप्रेशन हो गया। या फिर खुशी से कुछ कुछ छोटे बच्चे होते हैं ताली बजा के कूदने लगते हैं, तो फिर उनका वो फिज़िकली वो लोग अपने एक्शंस के थ्रू दिखा रहे हैं अपनी खुशी। वर्ड के थ्रू हमने बोला कि अरे मैं आज बहुत खुश हूँ, तुम्हें पता है ये हुआ वो हुआ, आज मेरा सपना पूरा हो गया। तो फिर हम जो ये सारी जेस्चर्स हो अपने एक्सप्रेशंस के थ्रू बोल सकते हैं या फिर अपने कर्म के थ्रू, काम के थ्रू दिखाते हैं, उसको कहते हैं अनुभाव। उसके बाद एक्चुअली में भाव को थ्री थ्री मेन टाइप्स में बांटा गया है। किस बेसिस में कि वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं, किस टाइम में उनका वो लोग बनते हैं और उनका कैसे टाइप का वो लोग रिएक्शन देते हैं, उस बेसिस में भावस को तीन टाइप्स में, तीन मेन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। उसके बाद फिर से उनका सब डिविजन्स है जो कि टोटल मिला के फोर्टी नाइन होता है। तो तीन मेन टाइप्स क्या है? स्थायी भाव जिसका कि डिविजन्स और एट डिविजन्स है। फिर है संचारी या फिर व्यभिचारी भाव जिसका थर्टी थ्री डिविजन्स है, सब डिविजन्स। फिर है आता है सात्विक भाव जिसका कि एट डिविजन्स है।
तो सबसे पहले हम देखते हैं कि स्थायी भाव क्या होता है। स्थायी भाव जो है वो परमानेंट होता है, इनबॉर्न होता है। मतलब स्थायी भाव परमानेंट होता है, मतलब बहुत टाइम तक होता है और वो मेन भाव होता है जिसके ऊपर कोई भी और हैपनिंग या कोई फेशियल एक्सप्रेशन, जेस्चर जो भी हो दिखाता है, वो मेन बेस होता है स्थायी भाव के ऊपर। हमेशा वो इंसान में होता है, जन्म से ही होता है वो, ऐसा कुछ नहीं है कि वो बाद में बना। इंसान के खून में ही वो चीज़ होती है, इमोशंस होती है, खुश होना, रोना, ये सारे जो इमोशंस होते हैं वो पैदाइशी होते हैं। और ये सारी जो चीज़ें हैं वो इंसान का बर्ताव को वो डिसाइड करती है। अब अब हमारे अंदर सारे इमोशंस हैं, हम खुश होते हैं, दुखी हो सकते हैं, हम गुस्सा हो सकते हैं, लेकिन कोई कुछ ये जो भावस है, स्थायी भावस जो मेन भाव होता है, वो सारा का कम ज़्यादा कभी अगर जब खुशी ज़्यादा हो जाती है तो फिर हमारे चेहरे पे खुशी वाले एक्सप्रेशन आ जाती है। इसका मतलब ये नहीं कि हमारे अंदर किसी चीज़ का दुख नहीं है या फिर हमें किसी चीज़ का डर नहीं है, लेकिन उस टाइम में क्या है ना, खुशी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इसलिए हम बाकी सारे भावों को भूल जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सारा भाव ख़त्म हो गया है, नहीं, वो है हमारे अंदर। तो फिर इसीलिए ये स्थायी भाव है और ये सारे भाव हमारे अंदर हमेशा होते हैं, लेकिन प्रोजेक्ट करते हैं अलग अलग वक्त में, सिचुएशन के हिसाब से ये सारे भाव हम दर्शाते हैं या दिखाते हैं या हम अकॉर्डिंगली रिएक्ट करते हैं। और इन्हीं और ये सारे भाव बहुत ज़्यादा एक अफेक्ट करते हैं एक ह्यूमन नेचर को। हम कभी कभी बोलते हैं कि अरे वो बहुत खुश मिजाज इंसान है, मतलब क्या, मतलब ज़्यादातर वो खुश रहता है, मैक्सिमम टाइम वो खुश रहता है। कहते हैं बहुत दुखी इंसान है, तो क्या वो कभी खुश नहीं होता, कभी गुस्सा नहीं होता? होता है, लेकिन ज़्यादातर टाइम वो दुखी होता है। तो फिर ये सारे भावों का जो क्वांटिटी है वो कम ज़्यादा होने की वजह से बहुत ज़्यादातर ये लोगों का जो ह्यूमन नेचर है डिसाइड करता है। तो फिर आठ तरह के स्थायी भाव है, जैसे कि मैंने बताया था। अ, इनके कुछ नाम ऐसे हैं, रति, रति का मतलब है प्लेजर, खुशी, एंजॉयमेंट। उसके बाद है हास्य, हास्य का मतलब है जॉय, लाफ्टर। जॉय का मतलब आपका एंजॉयमेंट है, लाफ्टर है, जब हम हंसते हैं बहुत ज़्यादा हमें मज़ा आने लगता है तो वो है हास्य। शोक, सॉरो मतलब दुख, क्रोध, एंगर मतलब गुस्सा, उत्साह मतलब करेज, बहुत ज़्यादा साहस, उसको कहते हैं उत्साह। और भय, फियर मतलब डर, जुगुप्सा रस मतलब डिस्गस्ट, मतलब जो चिंता होती है, चिड़चिड़ापन एक होता है, इरिटेशन टाइप का, उसको बोलते हैं डिस्गस्ट। विस्मय मतलब सरप्राइज़, अचानक से हम शॉक हो जाते हैं, सरप्राइज़ हो जाते हैं, कुछ नया देख लेते हैं या कुछ ऐसे, तो हमारे बर्थडेज पे दोस्त हमें सरप्राइज़ करते हैं, तो वो है विस्मय रस।
विस्मय भाव। उसके बाद और जो दो टाइप्स के भाव है, संचारी भाव और सात्विक भाव। तो सबसे पहले हम आते हैं संचारी भाव क्या है। संचारी भाव को हम कह सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, those crossing feelings which are ancillary to a permanent mood. Those crossing feelings which are ancillary to a permanent mood. ये मैं समझाने के लिए आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। सपोज़ आपके घर का कोई मेंबर घर से बाहर गया है, बहुत टाइम हो गया है, रात हो गई है, वो वापस नहीं आया है और ना ही उसका कोई कॉल आया है, आपको पता नहीं कि वो कहाँ पे है। उसने कहा था कि जल्दी आएगा लेकिन आया नहीं। तभी क्या होगा, एट द एक ही मोमेंट में आपको अचानक से बुरे बुरे ख्याल आने शुरू हो जाएंगे। अरे यार कहीं वो ठीक ठीक तो है ना, कहीं कुछ हो तो नहीं गया उसे, या फिर कहीं वो फंस तो नहीं गया। तो फिर बुरे बुरे ख्याल आएंगे, फिर आप सोचेंगे कि कहीं एक्सीडेंट तो नहीं हो गया, फिर ऐसा हो गया वैसा हो गया, इमेजिन करके आप दुखी हो जाओगे। उसके बाद फिर आपको डर लगने लगेगा, फिर आपको चिंता होने लगेगी, फिर आपके मन में शंका जागने लगेगी। तो ऐसे बहुत सारे इमोशंस जो है एक साथ आपके अंदर आपको रेस्टलेस कर रहे होंगे। तो फिर ये सारे जो इमोशंस हैं ये तो हमेशा के लिए नहीं होते, ये सिर्फ कुछ टाइम के लिए डेवलप होते हैं। जैसे ही वो इंसान आपके घर पहुंच जाएगा, आपका ये डर वगैरह जो है, जो एक्सीडेंट का दुख हो या आप सोच लिए होंगे कि एक्सीडेंट हो जाएगा, ये सारी जो चिंता है वो ख़त्म हो जाएगी और आप फिर से नॉर्मलाइज हो जाओगे। तो फिर ये सारे भाव सबसे मेन चीज़ है कि ये सब टेम्परेरी होते हैं और बहुत कम समय के लिए आते हैं और एक साथ आते हैं, अचानक से आते हैं और अचानक से चले जाते हैं। इन्हीं सबको बोलते हैं संचारी भाव या व्यभिचारी भाव, जिसमें कि थर्टी थ्री टू भावस आते हैं। इसमें आप जेलसी ला सकते हो। अगर मैं डिटेल्स में मैंने सारे नाम नहीं दिए हैं, लेकिन अगर आप चाहो तो सर्च कर सकते हो। जेलसी आता है इसके अंडर में, चिंता आता है, डाउट आता है, कन्फ्यूजन आता है, ऐसे सारे टाइप्स के भाव है व्यभिचारी भाव। उसके बाद आता है सात्विक भाव। जब हम अपने फिज़िकल फिज़िकली हम अपने माइंड के स्टेट को दर्शाते हैं, मतलब कुछ करके हमारे एक्शंस के थ्रू, तो वो हो जाता है हमारा सात्विक भाव। कुछ भी करके दर्शाना, चाहे हम खुशी के मारे कूद रहे हो या फिर ताली बजा रहे हो या फिर दुख के मारे रो रहे हो, तो फिर या फिर गुस्से के मारे हमने कोई चीज़ तोड़ दी या मारा मारी शुरू कर दी, तो फिर वो क्या है, फिज़िकल एक्शन हमारा दिखाते हैं। एक होता है फेशियल एक्सप्रेशन, एक होता है हमारा फिज़िकल एक्शन। हम अपने एक्शन के थ्रू जो दिखाते हैं, खुशी में मिठाई बांटने लगते हैं, तो फिर वो सब है सात्विक भाव। हम अपने हम कुछ करके दिखाते हैं, फिज़िकली अपने भाव को हम दिखाते हैं। तो मैं ये सब क्यों कह रही हूँ कि रास का भाव से बहुत ही गहरा कनेक्शन है। रास जो है वो तीन चीज़ों को मिला के बनता है, विभव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव। मैंने कहा था विभाव डिटर्मिनेंट्स, अनुभाव कॉन्सिक्वेंस मतलब effects, cause plus effect plus व्यभिचारी भाव मतलब ट्रांजिटरी स्टेट्स, मतलब ये जो कुछ समय के लिए जो भाव जैसे कन्फ्यूजन हो, जेलसी हो, ये सारे जैसे बनता है, वो सब जो है उन सबको मिला के बनता है एस्थेटिक फ्लेवर या फिर रस, या फिर कह सकते हैं रस एक नाटक के अंदर जो इमोशंस होता है, जो मोरल वैल्यूज़ को जगाता है, जगाने, जगाता है, क्या जगाता है? इमोशंस मोरल वैल्यूज़ को जगाता है, इमोशन से ही जागते हैं, तो वो जो इमोशंस होते हैं उसे कहते हैं रस। आपको ये लग रहा होगा कि अरे क्या भाव और रस तो सेम लग रहा है, डिफ-, डिफरेंट क्या है? तो मैं आपको बता दूँ कि भावस बहुत सारे मिलके रस बनाते हैं। भाव जो है वो आपका फेशियल एक्सप्रेशन है या फिर आपका कर्म है जो आप इमोशन दिखा रहे हो। आप सिंपल वर्ड में कह सकते हो वर्ब है, डूइंग वर्ड है, क्रिया है, कर्म है। लेकिन जो रासा है वो आप कह सकते हो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, जो इमोशन है आपके अंदर वो नाउन है, ठीक है। और भाव जो है वो वर्ब है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। एक एग्जाम्पल मैं देखती हूँ, रासस भी बहुत टाइप के हैं। एक रास है श्रृंगार रास। श्रृंगार रास है लव यानी प्यार का रस। तो फिर जब इंसान प्यार में होता है तो उसमें भी वो बहुत टाइप के भाव दिखाता है। सपोज जब कोई इंसान अपने प्यार से मिलता है तो वो खुश होता है, मतलब वहाँ पे रति प्लेजर वाला भाव दिखाता है। जब अपने प्यार से दूर हो जाता है तो फिर वो दुखी होता है, तो यहाँ पे वो क्या दिखाता है, सौरों का भाव दिखाता है या फिर शोक रस शोक भाव दिखाता है। लेकिन जब उसी के प्यार पे जब आँच आ जाती है, कोई कोई उसके प्यार को हर्ट कर देता है, तो फिर वो गुस्सा हो जाता है एनिमी के ऊपर, तो फिर वो क्या दिखाता है, क्रोध भाव वो दिखाता है या फिर गुस्सा दिखाता है। तो ये सब चीज़ें क्यों हो रही है, ये सब डिफरेंट डिफरेंट भाव है, लेकिन रीज़न इसका एक ही है, क्या ना प्यार। वो जो प्यार है वो है रास। और ये सारी जो चीज़ें हो गई, दुश्मनी की, कोई अगर हर्ट कर दिया अपने लव्ड वन को तो हमारा गुस्सा हो जाना, लव्ड वन से मिलके खुश हो जाना, फिर उससे दूर होके दुखी हो जाना, ये सारे जो है एक एक भाव है। और इसका मेन रासा क्या है, रासा है लव। लव की वजह से ये सब हो रहा है। तो फिर डिफरेंस आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद रासस जो है वो अभी आठ प्रकार के रास होते हैं टोटल। सारे रास का अपना अपना मीनिंग है और हर रास का अपना अपना हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से एक एक रूलिंग डाइटी होता है, एक एक देवता होते हैं जो उस रास को कंट्रोल करते हैं।
और हर रासा के हिसाब से जब वो रासा हमारे अंदर जन्म लेता है तो फिर हमारे जो आत्मा का, जो ऑरा का एक कलर हो जाता है, एक डिफरेंट डिफरेंट कलर होता है। जो रासा हमारे अंदर तभी जो इमोशन पैदा हो जाता है, उसके हिसाब से हमारे ऑरा का कलर बदलता है, ऐसा कहते हैं। आपने सुना होगा कि सात चक्र होते हैं बॉडी के अंदर अलग अलग कलर के पिक्चर्स में से दिखाए हुए होते हैं। तो नाट्यशास्त्र कहता है कि जो रास्ता डेवलप होता है, उसके हिसाब से हमारे आत्मा का कलर बदलता है। तो चलिए मैं आपको सारा रास्ता बता देती हूँ। पहला रासा है श्रृंगार रासा, मैंने एग्जाम्पल में कहा था, मीनिंग है लव और रोमांस, और इसका जो डाइटी है मतलब देवता है वो है विष्णुदेव, और कलर इसमें आता है लाइट ग्रीन। हास्यम रासा, कॉमेडी मतलब लाफ्टर, हँसी, इसके डाइटी है शिवा, शिव भगवान, और कलर है वाइट, सफ़ेद रंग। फिर है रौद्रम रस, फ्यूरी मतलब गुस्सा, एंगर, इसमें भी जो रूलिंग डाइटी है, रूलिंग गॉड है वो है शिवा, शिव शिव भगवान, और इसका जो कलर है वो है रेड। जनरली गुस्से का कलर रेड ही दिखाया जाता है। उसके बाद है करुण्यम रस, मर्सी यानी कि दया भावना, तो इसकी जो रूलिंग डाइटी है वो है यम, यमराज जो हम कहते हैं मृत्यु के गॉड है, गॉड ऑफ डेथ, और इसका जो कलर है वो है ग्रे कलर। उसके बाद आता है विभत्सम रस यानी डिस्कस्ट, चिड़चिड़ापन जो हम कहते हैं, इसके भी जो रूलिंग गॉड है वो है शिव और शिव भगवान, और कलर है ब्लू कलर। भयानकम रस, इसका मतलब है हॉरर, टेरर मतलब डर। इसके जो भगवान है वो भी है यमराज। ऑब्वियसली मृत्यु से तो सब लोग डरते हैं और मौत के भगवान है ये, तो डर का भी यही होंगे। और कलर है ब्लैक कलर, डर का रंग है ब्लैक। फिर आता है वीरम रस, ब्रेवरी मतलब साहस जो है, ब्रेवरी होता है, हीरोइज्म होता है। तो इसके जो डाइटी है, भगवान है, वो है इंद्रदेव, जो कि देवताओं के राजा भी कहते हैं उनको, बारिश करवाते हैं इंडियन माइथोलॉजी के हिसाब से। और इसका कलर है सैफरॉन, मतलब जो ऑरेंज टाइप का हमारे इंडियन फ्लैग का ऊपर वाला कलर सैफरॉन। फिर जो रासा आता है वह अद्भुतम रासा, वंडर, अमेजमेंट या फिर सरप्राइज, कुछ एक अनोखा टाइप का फीलिंग आना। तो इस रासा का जो रूलिंग डाइटी है वो है ब्रह्मदेव और इसका कलर है येलो। उसके बाद टोटल आठ रासा ही नाट्यशास्त्र में दिए गए हैं, लेकिन बाद के कुछ ऋषि मुनियों और कुछ लर्न लोगों ने जिनका नॉलेज था, ज्ञान था, उन्होंने एक और रासा बाद में ऐड किया जो कि है शांतम रासा। शांतम रासा का मतलब है पीस, मतलब शांति, और इसके जो भगवान है वो है विष्णु भगवान और इसका कलर है वाइट कलर।
इसके बाद आता है रासस का जो यूज़ किसमें हो रहा है। इंडियन क्लासिकल डांस में भी रासस को दर्शाया जाता है। जैसा कि आपको पता है कि इंडिया में टोटल सात क्लासिकल डांस के फॉर्म्स पाए जाते हैं। भरतनाट्यम, कथक, कथकली, ओडिसी, कुचिपुड़ी, मणिपुरी, मोहिनीअट्टम। तो इन सारे डांसेस में भी रास का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। कोई भी परफॉर्मेंस हो उसमें रास हो को जैसे भी हो उसको दिखाया जाता है। कैसे? भावस के थ्रू, मतलब कोई फिजिकल एक्सप्रेशन हो या फिर कोई फिज़िकली कुछ करके स्टेप्स वैसे होते हैं, वैसे टाइप का एक्सप्रेशन बनाया जाता है। तो डांस में भी रास को दिखाया जाता है, उसका बहुत इम्पोर्टेंट रोल है डांस में भी, ना सिर्फ लिटरेचर में भी बल्कि डांस में। अगर कोई ड्राइंग पेंटिंग वगैरह होता है, स्कल्पचर वगैरह होते हैं, तो उसमें भी रास का रोल है। अगर आपने कोई स्टैचू वगैरह देखी होगी तो देखेंगे आप कुछ मूर्तियों का ऐसे स्माइलिंग फेस बनाया जाता है, कुछ मूर्तियाँ ऐसी भी होती है कि दुख दुख वाला एक्सप्रेशन होता है। कोई टेम्पल्स वगैरह अगर आप पुराने टेम्पल्स वगैरह देख गए होंगे, कार्विंग्स अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फिर आपको डिफरेंट टाइप के एक्सप्रेशंस देखने को मिलेंगे और डिफरेंट डिफरेंट काम भी, कोई नाच रहा होगा, कोई गा रहा होगा, कोई इंस्ट्रूमेंट बजा रहा होगा, तो फिर मे भी कोई खुशी से नाच रहा है, कोई फेस्टिवल का सीन है, तो फिर यहाँ पे भी रास का बहुत इंपॉर्टेंट रोल आ जाता है। रास का रोल म्यूज़िक में भी आता है। म्यूज़िक में सिर्फ छः ठो रासस है, दो रास को एलिमिनेट कर दिया गया है, छः रास या फिर छः राग बोला जाता है। इसमें जो दो रास एलिमिनेट किया गया है वो है एंगर, डिस्गस्ट और फियर। दो नहीं तीन रासा, मतलब शांतम रासा जो एक्स्ट्रा रासा है वो म्यूज़िक में ऐड कर दिया गया है और बाकी तीनों को एंगर, डिस्गस्ट और फियर को निकाल दिया गया है। मतलब गुस्सा, डर और चिड़चिड़ापन का म्यूज़िक में कोई रोल नहीं है रासा थ्योरी के हिसाब से। तो यहीं पे आज की वीडियो हम ख़त्म करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको रासा थ्योरी जितना मैंने समझाया अच्छे से समझ आ गया होगा। मुझे कमेंट में लिख कर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और रासा थ्योरी के ऊपर आपका क्या ओपिनियन है। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आप हमेशा भूल जाते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। फिर चलिए मिलते हैं अगली अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.